हेलो गाइस, मैं मनीष, आप देख रहे हैं वर्ल्ड computer GYAN। आज हम लोग इस वीडियो में notepad के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में notepad में ज़ीरो से लेकर के और एंड तक देखेंगे सारे ऑप्शंस को। तो सबसे पहले हम लोग notepad को ऑन कर लेते हैं। notepad ऑन करने के लिए स्टार्ट में जाते हैं और टाइप करते हैं N O T E P A D. आप notepad स्टार्ट में जाकर के टाइप कीजिएगा, देन इंटर प्रेस कीजिएगा, notepad का डायलॉग बॉक्स खुल करके आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। आप यहाँ से मैक्सिमाइज बटन पे क्लिक कीजिएगा, पेज आपका पूरा फुल स्क्रीन में हो जाएगा, यानी बड़ा हो जाएगा। चलिए हम लोग एक एक करके सारे टॉपिक्स के बारे में जानते हैं। आज हम लोग को फाइल के बारे में, then edit, then format and then view, एक एक करके सारे टॉपिक्स के बारे में आज हम लोग जान रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पर कुछ मैटर को टाइप कर ले रहा हूँ, ठीक है। कुछ मैटर मैंने टाइप कर लिया। अगर मान लिया जाए इसे सेव करना है, इस फाइल को, ये मैटर मैंने अगर सेव करना चाहा तो सेव करने के लिए फाइल बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से सेव ऑप्शन पर जाएंगे, एक यहाँ नाम लिखेंगे, जैसे मैंने नाम दे दिया ए और यहाँ से मैंने सेव बटन पे क्लिक कर लिया। तो ये जो फाइल है ए नाम से क्या हो चुका है, सेव हो चुका है। अब हम notepad को देन क्लोज करते हैं। क्लोज करने के बाद फिर से हम स्टार्ट में जाते हैं और टाइप करते हैं N O T E P A D notepad और इंटर प्रेस करते हैं। notepad मेरा ओपन हो जाएगा। यहाँ से हम फुल स्क्रीन कर लेंगे मैक्सिमाइज करके। हम ए नाम से जो फाइल खोलना चाहते हैं, जो सेव किए थे, उसके लिए ओपन में जाना होगा। ओपन में जा करके यहाँ हम टाइप करेंगे फाइल नेम ए और यहाँ से ओपन बटन पे क्लिक करेंगे। जो भी मैंने टाइप किया था फाइल वो खुल करके देन आपके स्क्रीन पे आ गया है। फिर से हम इसमें कुछ भी टाइप करना चाहें तो कुछ भी मैटर टाइप कर सकते हैं। देन इसे पुनः सेव करने के लिए हमें कहाँ जाना होगा, फाइल में जाना होगा। ओनली सेव बटन पे क्लिक करना, कोई फाइल नेम नहीं देना है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी मेरा फाइल नेम एक्सेप्टेड है। अब कोई फाइल नेम नहीं देंगे और इसमें हम लोग मैटर जितना भी टाइप करना चाहते हैं, जितना भी मैटर टाइप करना चाहते हैं वो मैटर हम आसानी से टाइप करेंगे। फिर जा करके हम सेव बटन पे करेंगे, ये भी डाटा मेरा क्या हो गया होगा, सेव हो गया होगा। फिर से क्लोज करते हैं, स्टार्ट में जाते हैं, फिर से notepad को ऑन कर लेते हैं। चलिए एक बार फिर से हम पेज को बड़ा कर लिए और फाइल को खोल करके देखते हैं। ओपन में जाते हैं और ओपन के डायलॉग बॉक्स में यहाँ ए प्रेस करते हैं और ओपन बटन पे क्लिक करते हैं। यहाँ से मेरा फाइल खुल करके आ गया। तो जी हाँ दोस्तों, ऐसे हम लोग फाइल को सेव कर सकते हैं। अगर हम फाइल में नया पेज लेना चाहते हैं तो न्यू बटन पे क्लिक करेंगे, मेरे पास पुनः नया पेज आ गया। अब हमें पुनः से नया काम कर पाएंगे इसमें। अब हम लोग अगला टॉपिक के बारे में जान रहे हैं जिसका काम है सेव एज। सेव एज का मतलब होता है कॉपी करना। जस्ट लाइक मैंने ए नाम से फाइल सेव किया था, अगर उसी फाइल को हम पुनः कॉपी कर लेना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए पुनः मुझे फाइल को खोलना होगा। तो हम फिर ओपन बटन पे जाएंगे। यहाँ से ओपन बटन पे जाने के बाद हम ए नाम के फाइल को फिर से क्या कर लेंगे, ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद फाइल में जाएंगे और सेव एज बटन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ ए को हटा करके हम नाम बी कर दिए और हम सेव बटन पर क्लिक कर दिए। अब यह फाइल किस नाम से सेव हो गया, बी नाम से, मतलब जस्ट लाइक कॉपी हो गया। अब आप इसे क्लोज करके चलिए फिर से आप notepad को ओपन करके एक बार फिर से ट्राई करके देख लेते हैं। तो फाइल में जाते हैं, यहाँ से हम लोग फाइल में जाने के बाद ओपन बटन पे क्लिक करते हैं और बी देते हैं फाइल नेम यहाँ पे और ओपन बटन पे क्लिक करते हैं। तो देखिए दोस्तों वही चीज़ मुझे खुल करके फिर से वापस मिल गया है। तो सेव एज से फाइल कॉपी होता है। अब जानते हैं हम लोग पेज की सेटिंग के बारे में। पेज की सेटिंग कैसे करते हैं, तो पेज की सेटिंग करने के लिए पेज सेटअप पर जाएंगे हम लोग। यहाँ से देखिएगा सबसे पहला काम करेंगे पेज का साइज लेना। तो अगर आप ऑफिशियल यूज़ करते हैं, ऑफिस वर्क कर रहे हैं, तो आपको पेज का साइज़ ए फोर की ज़रूरत होती है। तो यहाँ से पेज की साइज़ हम ए फोर यूज़ कर लेंगे। अब पोर्ट्रेट रखना है पेज तो ऐसे खराब में रहेगा और लैंडस्केप कीजिएगा दोस्तों तो देखिए पेज आपका ऐसे डाउन हो जाएगा, मतलब पलट जाता है। अगर आप मार्जिन छोड़ना चाहते हैं चारों तरफ से तो हम पेज को पोर्ट्रेट ही रख लेते हैं। मार्जिन में 0.75 छोड़ा हुआ है, 0.75। हम चाहते हैं कि एक एक यूनिट चारों तरफ से मार्जिन छोड़ दे तो एक कर देते हैं, इधर से, इधर से भी एक कर देते हैं, यानी लेफ्ट से एक, राइट से एक, टॉप से एक, बटन से एक। और यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, ओके बटन पे क्लिक करते हैं तो ये मेरी पेज की अच्छी सी सेटिंग हो गई। अगर हम इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो फाइल में जाएंगे, प्रिंट बटन पे जाएंगे। यहाँ पे मुझे ध्यान देना होता है कि प्रिंटर सबसे पहले नेम सेलेक्ट होना चाहिए, तो जो कंपनी का प्रिंटर है वो नाम आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे आपके पास एचपी का प्रिंटर है तो आपने यहाँ पे एचपी का नाम सेलेक्ट किया, मेरे पास अगर इप्सन का प्रिंटर है तो इप्सन का नाम सेलेक्ट किया। तो जो भी आपके पास प्रिंटर है उसका सेलेक्ट नाम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि पेज का रेंज ऑल सेलेक्ट रखेंगे और नंबर ऑफ कॉपीज़, कितनी कॉपी आपको प्रिंट निकालना है यहाँ पे देंगे नंबर ऑफ कॉपीज़ और प्रिंट बटन पे क्लिक करेंगे, डाटा आपका प्रिंट आउट निकल जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से हम लोग फाइल को प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट करने के बाद एग्जिट बटन का काम होता है पेज को बंद कर देना, तो एग्जिट करेंगे, पेज मेरा बंद हो जाएगा। फिर से notepad पे गए, क्लिक किया और यहाँ से मैक्सिमाइज करके पेज को बड़ा कर लिया, तो फाइल टोटल टॉपिक मेरा खत्म हो चुका है। अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है एडिट। एडिट का पहला ऑप्शन है अंडू। जी हाँ दोस्तों, तो कुछ मैटर मैंने टाइप कर लिया, इसको सेलेक्ट कर लिया और डिलीट बटन मैंने प्रेस कर दिया, डिलीट कर दिया। ये वर्ड तो मैंने लिखा था वो खत्म हो गया मुझे, लेकिन फिर से वही वर्ड चाहिए। तो क्या करेंगे हम लोग, एडिट बटन पे जाएंगे और अंडू बटन पे क्लिक करेंगे या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करेंगे, वही वर्ड आपके स्क्रीन पे फिर से दिख जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कोई काम कर रहे हैं, अगर डिलीट हो जाती है तो आप रिसेंटली अगर डिलीट हो जाती है तो कंट्रोल जेड से उसे वापस आसानी से ला सकते हैं। अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं कट ऑप्शन का। मान लिया जाए ये वर्ड लिखा हुआ है, इसमें से कुछ वर्ड को काट देना है, तो वर्ड को मैंने सेलेक्ट किया, एडिट बटन पे क्लिक किया और कट बटन पे यहाँ से क्लिक कर लिया, वर्ड मेरा कट करके हट चुका है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरह से आप कोई भी टेक्स्ट लिख रहे हैं, बीच में से कोई नाम अगर हटा देना हो तो आप आसानी से उसको सेलेक्ट करके हटा सकते हैं। अब बात आती है कॉपी पेस्ट की। जैसे मान लिया जाए मैंने एक वर्ड लिखा India, I N D I A, right, India. अगर हम इसको चाहते हैं कि 10 बार मुझे लिखना है यही चीज़, सेम चीज़, तो क्या करेंगे, एडिट में जाएंगे और कॉपी बटन पर क्लिक करेंगे और जहाँ भी लिखना है वहाँ पर कर्सर लेकर के जाएंगे इंटर से और एडिट में जाकर के पेस्ट कर देंगे, वहाँ पर आ जाएगा। फिर कर्सर लेकर के जाएंगे हम लोग और एडिट में जाएंगे, वहाँ पर पेस्ट कर देंगे, आ जाएगा। फिर इंटर लेकर कर्सर से जाएंगे और एडिट में जाएंगे और पेस्ट कर देंगे, तो वो चीज़ बार बार आप पेस्ट कर सकते हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं copy paste. Copy paste computer का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉपी पेस्ट। कॉपी पेस्ट इसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है दोस्तों, इसको गौर से आप लोग समझ लीजिएगा एक बार प्ले बैक करके। अगला टॉपिक हम लोग जानने वाले हैं जिसका नाम है डिलीट। डिलीट दोस्तों तो बिल्कुल आसान टॉपिक है। अगर मान लिया जाए यही वर्ड मुझे डिलीट करनी है तो डिलीट करने के लिए वर्ड को मैंने सेलेक्ट कर लिया और एडिट में गया और डिलीट बटन पे क्लिक किया, यहाँ से वर्ड मेरा क्या हुआ, डिलीट हो गया। इसे भी डिलीट करना है, सेलेक्ट किया, एडिट में गया और डिलीट कर दिया, वर्ड मेरा क्या हो गया, डिलीट हो गया। चलिए दोस्तों अगले टॉपिक के बारे में जानते हैं जिसका नाम है फाइंड। तो फाइंड के लिए मुझे कुछ मैटर लिखना होगा। चलिए मैंने एक मैटर टाइप कर लिया, Raj is a good boy, Raj is a good boy, मैंने एक मैटर टाइप कर लिया, राइट। अब इसको हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, तो सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल सी और भी कर लेते हैं, फटाफट फटाफट कॉपी पेस्ट कर लिए। अब दोस्तों कर्सर को हम सबसे ऊपर रखना चाहते हैं। यहाँ पे जब भी आप फाइंड ऑप्शन यूज़ कीजिएगा तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, कर्सर आपके सबसे ऊपर होना चाहिए। अब हम यहाँ खोजना चाहते हैं कि इसमें राज कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, ये मुझे कंप्यूटर खोज करके बताए। तो चलिए हम फाइंड में एडिट में चले जाते हैं, फाइंड बटन पे क्लिक करते हैं या कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करेंगे और यहाँ से मुझे राज खोजना है ना, तो राज का स्पेलिंग इसमें सही सही टाइप कर लेंगे, आर एज ए राज। और यहाँ से मैंने फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया। देखिए दोस्तों यहाँ से कर्सर आपको सेलेक्ट करके बता रहा है कि राज कहाँ कहाँ लिखा हुआ है। देखिए जहाँ जहाँ राज लिखा हुआ है आप फाइंड नेक्स्ट करते जाइए, ये आपको कंप्यूटर बताते जाएगा कि राज कहाँ कहाँ लिखा है। इस तरह से आप कंप्यूटर में कोई भी वर्ड अगर मान लिया जाए 500 व्यक्ति का नाम या 1000 व्यक्ति का नाम लिखा हुआ है, उसमें से कोई पार्टिकुलर आपको नाम खोजना है तो आप बिल्कुल आसानी से खोज सकते हैं। आप फाइंड में जाकर के नाम लिखेंगे, सर्च करेंगे, ऑटोमेटिक आपको मिल जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रहे, कर्सर सबसे ऊपर होना चाहिए। अगला टॉपिक हम लोग जानते हैं रिप्लेस के बारे में। रिप्लेस का मतलब होता है चेंज करना। अब देखिए दोस्तों, इसमें राज बहुत जगह लिखा हुआ है, लेकिन मैंने आपको बोला कि नहीं, राज नाम नहीं लिखना था, राज के जगह राहुल लिखना था, आपने गलत लिख दिया राज। अब बताइए दोस्तों, इस राज को अगर हम हटाएंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा, मुझे जल्दीबाजी में कैसे करना होगा। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए भी रिप्लेस ऑप्शन यूज़ करेंगे हम लोग। यहाँ से कर्सर को फर्स्ट में रख लेंगे, एडिट में जाएंगे, एडिट में जाने के बाद रिप्लेस बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपके पास फाइंड खुल करके आ जाएगा एक बॉक्स। ऊपर में आप टाइप करेंगे आर एज ए राज, जिस वर्ड को आपने चेंज करना है, और नीचे में जिस वर्ड में आपको चेंज करना है, जैसे मुझे राहुल में चेंज करना है तो मैंने यहाँ राहुल टाइप किया और रिप्लेस ऑल बटन पे क्लिक कर दिया। दोस्तों आप जरा पढ़ के देखिए, जहाँ जहाँ राज था वहाँ वहाँ राहुल हो गया। एक बार में मैंने सारे वर्ड को चेंज कर लिया दोस्तों। तो इस तरह से आप वर्ड चेंज करने के लिए ऑप्शन यूज कर सकते हैं रिप्लेस। अगला टॉपिक है गोटू का। तो गोटू ऑप्शन अभी वर्क नहीं कर रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे गोटू वर्क नहीं कर रहा है। क्यों नहीं वर्क कर रहा है? क्योंकि यहाँ से फॉर्मेट पेंटर पे, यहाँ से फॉर्मेट में जाएंगे तो वर्ड ब्रैप पे टिक आउट है, इसीलिए तो टिक आउट यहाँ से हटा देंगे। अब देखिए गोटू मेरा वर्क करने लगेगा, ठीक है। तो गोटू में क्या होता है कि कितने नंबर लाइन पे जाना है, इसमें बहुत सारे लाइन लिखा है। अगर मुझे सात नंबर लाइन पर डायरेक्टली जाना है तो कैसे जाएंगे, एडिट में जाएंगे, गोटू में जाएंगे, यहाँ से सॉरी गोटू पे क्लिक करेंगे हम लोग। एडिट में जा करके गोटू पे क्लिक करेंगे, गोटू का एक बॉक्स आएगा, इसमें पूछ रहा है लाइन नंबर, तो मुझे सात नंबर लाइन पर जाना है। मैंने सेवन टाइप किया, यहाँ से गोटू पे क्लिक किया। देखिए दोस्तों, कर्सर मेरा डायरेक्टली सेवन नंबर लाइन पे यहाँ पे जंप कर गया है। तो इस तरह से आपको पच पाँच सौ, एक हज़ार, अगर दो हज़ार लाइन अगर आप लिख चुके हैं और पार्टिकुलर किसी लाइन पर जाना है तो आप गोटू ऑप्शन से क्लिक करके आसानी से जा सकते हैं। अगला टॉपिक हम लोग जानने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है सेलेक्ट ऑल। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कंट्रोल प्लस है इसका शॉर्टकट की होता है। अगर टोटल एरिया को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो एक तो आपके पास ऑप्शन है माउस के थ्रू, ऐसे आप कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आप कीबोर्ड के थ्रू कर सकते हैं शिफ्ट के साथ में, और तीसरा ऑप्शन है आपके पास में जो ऑप्शन के थ्रू है, यहाँ से सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे, ऑल डाटा आपको एक टाइम सेलेक्ट हो जाएगा। अगला टॉपिक हम लोग जानेंगे डेट एंड टाइम के बारे में। अगर मान लिया जाए यहाँ पे मैंने कोई एप्लीकेशन लिखा, मुझे डेट एंड टाइम यहाँ लगाना है, तो डेट एंड टाइम लगाने के लिए एडिट में जाएंगे और डेट एंड टाइम बटन पे यानी एफ फाइव प्रेस करेंगे। यहाँ पे आज का डेट एंड टाइम सिस्टम का जो रहेगा, यानी जो डेट एंड टाइम यहाँ पे सिस्टम पे शो करता है वही डेट एंड टाइम यहाँ पे आपको इंसर्ट हो जाएगा दोस्तों। अगला टॉपिक हम लोग जानते हैं फॉर्मेट में। तो फॉर्मेट में सबसे पहला आता है वर्ड रैप के बारे में। तो वर्ड रैप में होता क्या है दोस्तों, चलिए मैं एक पहले मैटर लिख रहा हूँ, देखिए ध्यान दीजिएगा। मैंने एम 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 टाइप किया। देखिए दोस्तों, आपको ऐसा लग रहा होगा कि एक ही लाइन में पूरा लगातार लिखाते जा रहा है, लिख रहा है लिख रहा है लिख रहा है, लेकिन ये न्यू लाइन ऑटोमेटिक आ ही नहीं रहा है। इसके लिए हमको क्या यूज़ करना पड़ेगा, फॉर्मेट का वर्ड रैप यूज़ करना पड़ेगा। अगर वर्ड रैप आप यूज़ कर लेते हैं तो देखिए दोस्तों, अगर मैंने मैटर यहाँ पर टाइप किया, सपोज मान लीजिए जब वाई के बाद मैंने मैटर टाइप किया तो ऑटोमेटिक जब विंडोज़ मेरा एंड होगा तो ऑटोमेटिक न्यू लाइन एक मुझे प्राप्त हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, यही काम होता है वर्ड रैप का। तो वर्ड रैप में अगर आप टिक आउट यहाँ से लगा देते हैं आ, तो ये सिस्टम जो है ऑटोमेटिक न्यू लाइन मिलता है। अगर टिक आउट हटा देते हैं तो ऑटोमेटिक न्यू लाइन आपको नहीं मिलेगा। अगला टॉपिक है फॉन्ट। ये लिखावट है, मुझे बिल्कुल बकवास लग रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, साइज थोड़ा बड़ा हो गया, साइज थोड़ा छोटा कर ले, तो ये सारे काम के लिए हम लोग फॉन्ट ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। फॉन्ट पे क्लिक करेंगे और फॉन्ट पे क्लिक करने के बाद एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आपके स्क्रीन के ऊपर खुल करके आएगा।
इसमें देखिए फॉन्ट का डिज़ाइन यहाँ से चेंज कर सकते हैं, यहाँ से स्टाइल चेंज कर सकते हैं और साइज़ की बात होती है अगर छोटा बड़ा तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों करके देख लेते हैं हम लोग। मान लिया जाए मुझे फॉन्ट करना है, जैसे मान लीजिए मुझे ये फॉन्ट, ये नहीं दोस्तों थोड़ा सा और ऊपर चले जाते हैं, जैसे ये फॉन्ट करना है, ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लग रहा है तो ये फॉन्ट मैंने कर लिया, साइज़ थोड़ा और बड़ा कर लिया और ओके कर लिया। देखिए दोस्तों वही टेक्स्ट आपका जो है चेंज हो चुका है। फिर से हम लोग फॉर्मेट में जाते हैं, फॉन्ट में जाते हैं, थोड़ा और चेंज करके देखते हैं यहाँ से। अब थोड़ा सा हिंदी करके देखते हैं। मान लीजिए हिंदी में मुझे लिखना हो तो हिंदी मैंने यहाँ से कर लिया, साइज़ थोड़ा और बड़ा कर लिया और ओके कर लिया। देखिए दोस्तों अब ये वर्ड मेरा क्या हो चुका है हिंदी में। आप जो कुछ भी टाइप कीजिएगा आप हिंदी टाइप होगा दोस्तों। देखिए तो इस तरह से आप हिंदी लिखने के लिए आप फॉन्ट में जा करके, यहाँ से फॉर्मेट में जा करके और यहाँ से हिंदी इंग्लिश का फॉन्ट चूज कर सकते हैं, डिज़ाइन चूज कर सकते हैं, साइज चूज कर सकते हैं। ओके कीजिएगा, उसी डिज़ाइन में आपका वर्ड हो जाएगा दोस्तों। तो ये फॉर्मेट ऑप्शन खत्म हो गया। व्यू का ऑप्शन होता है कि स्टेटस बार। तो स्टेटस बार देखिए दोस्तों अभी वर्क नहीं कर रहा है, ये भी वर्क नहीं कर रहा है फॉर्मेट के वर्ड रैप के, वर्ड रैप पे टिक आउट है इसलिए तो टिक आउट हम हटाएंगे। अब मेरा व्यू ऑप्शन वर्क करेगा। स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ से एक लाइन नंबर और कॉलम नंबर बताता है कि आपने कितने लाइन लिख चुके हैं, कितने कॉलम लिख चुके हैं, वो डिज़ाइन यहाँ पे बताता है। तो व्यू में जाएंगे हम लोग, स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे तो वो चीज़ आपका छुप जाएगा। फिर व्यू में जाएंगे और स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे तो वो चीज़ आपको दिख जाएगा। तो ये रहा notepad का टोटल टॉपिक्स। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि कंप्यूटर से रिलेटेड इस टाइप का वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिलता रहेगा। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Okay, thank you.